Vande Mataram dear students. Today we will start the first part of Unit 6 of English subject of Standard 5th and the first part is about the class discussion. तो बच्चों अपने इस वीडियो में क्या करेंगे? अपने इस वीडियो में यूनिट सिक्स का पहला भाग देखने जा रहे हैं और इस पहले भाग में अपने क्या देखेंगे? कुछ CLASS DISCUSSION रिलेटेड कुछ अपने देखने वाले हैं। ओके, तो CLASS DISCUSSION यानी क्या होता है? क्लास यानी जिस कक्षा में आप बैठते हो, राइट? और अपने जब क्लास में बैठ के कुछ बातें करते होते हैं तो उसे डिस्कशन कहते हैं, राइट? तो देखो आपको यहाँ पिक्चर में कौन दिखाई दे रहा है? ये टीचर है और ये फिर बच्चे हैं। बच्चे बैठे बैठे बातें कर रहे हैं, हंस रहे हैं, कुछ ये बच्चा दिखा रहा है, है ना? तो ये सब डिस्कशन कर रहे हैं, तो इसे कहते हैं CLASS DISCUSSION, राइट? तो अब देखते हैं कि क्या कह रहे हैं। In the CLASS DISCUSSION Jane, you hardly said a word. तब क्या कह रहे हैं कि CLASS DISCUSSION की बात हो रही है और टीचर उस एक बच्ची है जिसका नाम है जेन, तो उसे कह रही है कि जेन तुमने मुश्किल से एक वर्ड बोला होगा। We all add our opinions but from you we barely heard. तो क्या कह रहे हैं कि ऐड यानी हमने अपनी बातें बताई, तो टीचर कह रही है या फिर बाकी स्टूडेंट्स हैं वो भी कह रहे हैं कि हम सबने तो अपनी बातें बता दी, हमारी क्या क्या राय है, पर तुम तो सिर्फ सुन रही हो। You sat and stared in silence, surrounded by the chatter. Now tell me, Jane, and please be plain, is there anything the matter? तो अब टीचर पूछ रही है कि तुम तो सिर्फ बैठी हुई हो और चुपचाप से सबको देख रही हो और सब क्या बातें कर रहे हैं वो सुन रही हो। अब जेन प्लीज़ मुझे बताओ, ज़रा भी हिचकिचाना मत कि क्या कोई तुम्हारी बात है, क्या कुछ तुम्हें प्रॉब्लम है। Jane looked up and then she spoke. Her voice was clear and low. There are many people in this world who are rather quiet, you know. तो ये पोयम किसने लिखी है?
गर्विस फेन ने। तो फिर क्या हुआ कि जेन ने ऊपर देखा और फिर वो बोली, उसकी आवाज़ कैसी थी? बहुत ही क्लियर थी, पर धीरे सी थी, लो थी। और इस वर्ल्ड में, इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे इंसान होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा चुप रहते हैं और आप उनमें से किसी को तो जानते होंगे, है ना? ओके, तो पोयम समझ में आ गई। ओके, तो अब कुछ न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। न्यू वर्ड्स कौन से हैं? तो न्यू वर्ड्स है डिस्कशन। तो डिस्कशन यानी talking together in a group on a single topic, यानी कि सब एक साथ मिलकर एक ही टॉपिक पे बात कर रहे होते हैं तो उसे डिस्कशन कहते हैं। फिर ऐड, ऐड यानी मेक पब्लिक, यानी सबको बताना, इसे ऐड कहते हैं। बैरली यानी ओनली जस्ट, बैरली यानी सिर्फ, ओनली जस्ट। फिर stare, look fixedly with eyes wide open, यानी कि स्टेयर करना यानी क्या, आंखें खोलकर देखते रहना। फिर प्लेन, यहाँ पे यर क्लियर, यानी प्लेन का मतलब क्या होता है, क्लियर। ओके, तो अब अपने क्या करेंगे, अपने इसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है what activity was going on in the class. Class में कौन सी एक्टिविटी चल रही थी? Answer, discussion was going on in the class. Class में डिस्कशन चल रहा था। Second question, who was the quiet one in the class. Class में कौन चुप था? Answer, Jane was the quiet one in the class. Class में जेन चुप थी। Third question, why was she quiet. वो क्यों चुप थी? ऑप्शंस है, पहला option, she was afraid to air her opinions. वो सबको अपनी बातें बताने में हिचकिचा रही थी, डर रही थी। दूसरा, she hated the noise. उसे नॉइस यानी कि बहुत आवाज़ हो, वो उसे पसंद नहीं था। तीसरा, she didn't like the activity. उसे एक्टिविटी पसंद नहीं थी। और fourth, she was quiet by nature. वो नेचर से ही चुप थी। तो आंसर क्या आएगा? आंसर फोर्थ है, she was quiet by nature, यानी वो नेचर से ही ऐसी थी कि वो चुप रहे। ओके, अब फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन क्या है? How do you interact in class during discussions? Do you participate और रिमेन क्वाइट? तो फोर्थ क्वेश्चन है कि क्लास में डिस्कशन हो रहा हो तब आप कैसे इंटरेक्ट करते हो, कैसे रहते हो? क्या आप चुप रहते हो या फिर आप पार्टिसिपेट करते हो, भाग लेते हो?
Answer, I actively participate in class discussions. I don't like to be quiet. मुझे चुप रहना पसंद नहीं है। मैं डिस्कशन में अच्छे से एक्टिवली भाग लेती हूँ। राइट। अब क्या है, तो नेक्स्ट है, देखो, थिंक एंड राइट, सोचो और फिर लिखो। Choose two friends in your class who are very different from each other. Use the clues in the box to describe their nature. You may also add your words, own words to describe them. तो आपको क्या करना है, आपके क्लास के कोई दो बच्चे जो बिल्कुल एक दूसरे से ऑपोजिट हो उनके बारे में आपको लिखना है। और यहाँ पे ये जो आपको बॉक्स में वर्ड्स दिए हैं इनकी मदद से आपको पैराग्राफ लिखना है, उनको डिस्क्राइब करना है। ओके, तो मैं तो सिर्फ आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, आपको आपकी क्लास के बच्चों के बारे में लिखना है, जो दो बच्चे जो बिल्कुल एक दूसरे से ऑपोजिट हो। तो देखो मैंने क्या लिखा है, Shankar and Mani are two friends studying in my class. They sit together every day but they are very different from each other. Shankar is naughty and careless, तो यहाँ पे नॉटी केयरलेस आ गया। Whereas Mani is friendly and careful, तो फ्रेंडली भी आ गया। ओके, फिर क्या है, Shankar is very talkative and talks even in the presence of the teacher. फिर but Mani is quiet and studious. He is also helpful by nature. He is very regular in his work. तो देखो क्वाइट आ गया, स्टूडियस आ गया, फिर हेल्पफुल भी आ गया, रेगुलर भी आ गया, है ना। उसी तरह आपको क्या करना है, ऐसे पूरा बनाना है जितने भी वर्ड्स हैं उनको लेकर। फिर सेकंड सेकंड क्या है, Fill in the grid given below by assigning qualities to each person. Some clues are given here to help you. तो आपको क्या करना है कि नीचे आपके टेक्स्ट बुक में दिए हुए ग्रिड को कंप्लीट करना है, उनमें पर्सन के रिलेटेड आपको एक्टिविटी, उसकी क्वालिटीज़ क्या है वो लिखनी है। कुछ क्लूज यहाँ पे दे रखे हैं। तो देखो जैसे क्या है कि पहला, Sangeeta lends her pencil to her partner. Sangeeta उसकी पार्टनर को पेंसिल देती है, राइट। तो संगीता में क्या आएगा, संगीता में जेनरस आएगा, वो पेंसिल दे रही है इसलिए, तो यहाँ पे अपने जेनरस में टिक करेंगे। ओके, फिर दूसरा क्या है, Nirav is also called a chatter box. तो चैटर बॉक्स यानी क्या होगा नीरव, तो नीरव होगा टॉकेटिव, यहाँ पे टिक करेंगे। फिर Pranav recently saved a cat from drowning in the lake. तो प्रणव ने क्या किया, मदद की, पर कैसे? ब्रेवरी दिखाकर। तो यहाँ पे अपने ब्रेव में करेंगे, हिम्मत दिखाई ना उसने। फिर Megha is just the opposite of Nirav. तो नीरव कैसा था? टॉकेटिव था। तो मेघा कैसी हो गई? मेघा क्वाइट हो गई उसकी ऑपोजिट, राइट। फिर क्या है? तो मिथिला ऑलवेज टीजेस एवरीवन। तो मिथिला सबको चिढ़ाती रहती है, तो वो कैसी हो गई? नॉटी, है ना। फिर last one, Ritu is always seen with a book in hand. तो वो हमेशा पढ़ती रहती है, तो रितु कैसी हो गई? स्टूडियस। तो यहाँ पे स्टूडियस में तो आपको इस तरह पूरा करना है। ओके, अब क्या करना है कि राइट अ नोटिस, नोटिस लिखनी है और notice tells who, when, where and what. तो नोटिस क्या बोलता है कि कौन, कब, कहाँ और क्या। The girls and boys of class five wrote notices for the bulletin board. Bulletin board के लिए क्लास फिफ्थ के बच्चों ने नोटिस लिखा है। और देखो यहाँ पे क्या है, read Sheila's notice, discuss the questions that follow. आपको शीला की नोटिस पढ़नी है और फिर क्वेश्चंस आपको डिस्कस करने हैं। ओके, तो नोटिस में क्या है? नोटिस में है the drama committee will meet in the classroom on Monday at two o'clock. We will plan a play for our annual day. Will each one of you please bring a play. और लिखा किसने? शीला ने। तो देखो यहाँ पे ड्रामा कमेटी भी आ गई, फिर यहाँ पे टाइम भी आ गया, फिर कौन से डे पे है, किसकी वजह से है, तो एनुअल डे की वजह से है, क्या क्या लाना है, तो सब आ गया ना। तो अब क्वेश्चंस इसके रिलेटेड, पहला क्वेश्चन क्या है, हु वाज टू मीट, किसको मिलना था, तो answer the drama committee was to meet. Second question, तो सेकेंड क्वेश्चन क्या है, when were they to meet, they were to meet at two o'clock. फिर third, where were they to meet, वो लोग कहाँ मिलने वाले थे, तो answer they were to meet in the classroom, यहाँ पे वाई आएगा। ओके, तो क्लासरूम में मिलने वाले थे। What were they to do, वो लोग क्या करने वाले थे, they were to plan a play for their annual day, right. अब सेकेंड, तो सेकेंड क्या है, write a notice about library committee और अ फुटबॉल मैच। तो आप क्या करना है, आपको नोटिस लिखनी है या तो लाइब्रेरी कमेटी पे या फुटबॉल मैच पे। ओके, तो देखो यहाँ पे लिखा है मैंने, नोटिस है an inter school football match will be played between day D A V Public School and our school at Maulana Stadium. The match will be held on 5th February at 2 pm. All the students are requested to visit the stadium and watch the match. तो ये किसने लिखा है? सौरव ने। ओके, इसी तरह आपको भी क्या करना है, आपको भी कमिटी लाइब्रेरी कमिटी पे लिखना है या फिर फुटबॉल मैच पे आपको लिखना है। क्या लिखना है? नोटिस। ओके, तो एक्सरसाइजेस और सब समझ में आ गया। ओके, तो अब आपको क्या करना है, इनको पूरा एक्सरसाइजेस को आपको टेक्स्ट बुक में लिख सको, वो एक्स्ट्रा रफ नोटबुक में भी लिखना है। ओके, वंदे मातरम।